नमस्कार, आप देख रहे हैं Siyasat ka Khel. गाज़ीपुर जिले के कनेरी गांव में जिस प्रकार ब्लॉक प्रमुख प्रतिनिधि कमलेश सिंह हकाडू द्वारा जाति पूछकर मारपीट किया गया, अब इस मामले पर समाजवादी पार्टी के विधायक वीरेंद्र यादव ने कहा कि प्रदेश की कानून व्यवस्था पूरी तरीके से ध्वस्त हो चुकी है और एक जाति विशेष को लोगों का दबदबा सरकारी मशीनरी पर दिखाई दे रहा है। समाजवादी पार्टी के विधायक वीरेंद्र यादव ने कहा कि दूसरी ओर समाज के अन्य लोगों के साथ अन्याय हो रहा है। सादत मामले पर उन्होंने कहा कि जाति विशेष को अपमानित करने वाले आरोपी पर आखिर पुलिस मेहरबान क्यों है? क्या सरकार और प्रशासन जाति विशेष के हाथों में हो चुका है? आपको बता दें कि जंगीपुर से समाजवादी पार्टी के विधायक वीरेंद्र यादव ने आगे कहा कि इस तरह के रवैये से समाज के अन्य लोग खुद पर अन्याय महसूस कर रहे हैं। शीघ्र ही अगर जाति विशेष को अपमानित करने वाले के खिलाफ दर्ज मुकदमे में धाराएं लगाते हुए गिरफ्तारी नहीं की जाती है तो लोग आंदोलन करने को विवश हो जाएंगे, जिसकी पूरी जिम्मेदारी जिला प्रशासन और सरकार की होगी। सपा विधायक वीरेंद्र यादव ने आगे कहा कि जाति पूछकर मारपीट करना प्रदेश में कानून व्यवस्था की स्थिति को साफ बयां कर रहा है। हम इस तरह का अन्याय बर्दाश्त नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि इस सरकार में खुलेआम कानून की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। वीडियो वायरल होने के बावजूद आरोपी पर मेहरबान दिखाई दे रही है सरकार और निर्दोषों और पीड़ित लोगों पर फर्जी मुकदमे दर्ज किए जा रहे हैं। समाजवादी के पार्टी के विधायक वीरेंद्र यादव ने कहा कि अराजकता का पूरा बोलबाला है, आम आदमी खुद को असुरक्षित और लाचार समझ रहा है। पुलिस द्वारा किए जा रहे अन्याय को हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। अगर जल्द ही कमलेश सिंह हकाडू की गिरफ्तारी नहीं हुआ तो हम बड़ा आंदोलन करने के लिए विवश हो जाएंगे और इसकी जिम्मेदारी जिला प्रशासन की होगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।